हलो गाइस वल्कम बैक टू माई चैनल आज हम लोग चिकेन बिर्यानी बनाएंगे जिसके लिए हम लोग को यह सब थोड़ी सी चीजे लेनी हैं फिर एक पैन में हम लोगों को एक बोल ऑईल डालना है और फिर इसमें लेमन डालना है मैं और फिर दो अनियन जो हमने मीडियम स जाएगी तो हमने इस पर चिकेन एट करना है चिकेन को इसी में थोड़ा सा फ्राइ करना है फिर हमने इसमें दो स्पून जिंजर गाली का पेस डालना है और नमक मिर्च डालनी है और फिर थोड़ा सा हमें इसको सौते करना है और फिर दही डालना है दो स्पून पर इसको मिक्स कर लेना है पर हमें एक बोल पानी डालके इसको धक्त देना है ताकि ये मीट अच्छे से गल जाए और फिर हमने जौतरी और इलाइची और काली मिर्श हमने इसको पीसी थी चार पांच इलाइची थी और जौतरी छोटी सी और आट-दस काली मिर्श के वह सब पीसे थी अपने इसको ग्राइंडर में पीस के इसमें डालना है और इसको धग देना है गलने के लिए और फिर हमने एक बरतन में दो स्पून नमक डालके और लॉंग डालके 5-6 और तेस पत्ते 2-3 और बड़ी हिलाइची डालके पका लिया और यहाँ पर हमने राइस लिये थे जो हमने 20 मिनिट के लिए विगो दिये थे दोके और फिर उसमें डालने है जब ही पानी बॉयल हो जाएगा और फिर इसको देख लेना है कि जब हाफ बॉयल हो जाएग आधे पके आधे कच्चे चामल रहने चाहिए फिर आधे राइस हम लोग को अलग रख देने और फिर इसके उपर हमने यह ग्रेवी चिकेन की लगा रखनी है और उसके जो आधे राइस थे वो हमें इसके उपक कवर करने है और फिर हमने एक बोल इसमें मिल्क एट कर देना है और प्योर गी हमें इसमें इसमें दो तीन स्पून डालने है और केवड़ा हमें दो स्पून डालने हैं अच्छे से पहला के डालने हैं कि ताकि इसकी अरोमा सारे राइस में आ जाए और फिर कलर एट कर लेना है इसमें और फिर इसको हमें लो फ्लेम पे इसको ढखके और इसके उपर कोई भारी चीज रखके रख देना है और फिर जब हम लोग इसको खोलेंगे तो इसके राइस बिल्कुल पक गए होंगे इसी की स्टीम से और फिर इसको मिक्स कर लेना है फिर अमलों की तैयार हो जाएगी बिल्यारी